सच में बहुत ज्यादा गुस्सा हूं मैं आज। क्यों सर, क्या किया? तेरी वजह से गुस्सा हूं। सर मैंने क्या किया, रुक बताता हूं। अब ये सबसे पहले मैं बता दूं, जो लोग डिप्लोमा इन फर्स्ट ईयर या डायरेक्ट सेकंड ईयर में एडमिशन ले रहे हैं उनके लिए ये वीडियो है, ठीक है। तो बाकी लोग देखे ना देखे उनकी मर्जी है, जो लोग इसमें इंटरेस्टेड है वही देखे, बराबर। तो मुझे गुस्सा क्यों आया है इसकी रीजन मैं सारे बताऊंगा, और तुमने क्या किया है ये भी मैं बताऊंगा। हाँ तूने, ठीक है। तो देख लीजिए, diploma admission 2022 का प्रोसेस चल रहा है, इतना तो पता है सबको, बराबर। तो अब उस प्रोसेस में स्टार्ट से गाइड कर रहा हूं, अलग अलग वीडियोस बना रहा हूं बेवकूफ की तरह मैं, और फिर भी इतने ऐसे कमेंट आते हैं ना बिना वीडियो देखे। जिस वीडियो में मैंने किसी क्वेश्चन पे बात की है वो वीडियो देखते नहीं है, वही क्वेश्चन फिर उसी कमेंट में आता है और उसका आंसर उस वीडियो में होता है। तो सबसे पहले मैं सबको बता दूं, कमेंट तब करना जब आपने पूरा वीडियो देख लिया हो। यार अगर एक टॉपिक पे पूरा वीडियो बना दिया है मैंने मेहनत करके आपके लिए, आपको पता है वीडियो बनाने में क्या लगता है। चलो मैंने बोला, ऐसे बोला, वीडियो रिकॉर्ड तो करना पड़ेगा, मैं अपने फोन से रिकॉर्ड करता हूं, बराबर। उसको पीसी में लेता हूं, फिर एडिट मतलब क्या करना है, जो भी फर्स्ट का कट है लास्ट का कट करना पड़ता है। वैसे एडिटिंग तो कुछ नहीं रहता नहीं, बराबर, लेकिन उसको प्रोसेस होने में टाइम लगता है, वो रुकना पड़ता है, 10-15 मिनट लगता है टाइम मेरे पीसी में उसको, फिर अपलोड करना पड़ता है। मतलब कुछ जीरो एडिटिंग का भी वीडियो हो ना, फिर भी उसमें मेहनत है। वो मेहनत करके वीडियो मैं बनाता हूं आपके लिए, और वो बिना देखे ही बच्चे कमेंट करते हैं, और उसी सवाल का आंसर मैंने वीडियो में दिया होता है। तो सबसे पहले मैं सबको बता रहा हूं, सबसे पहले वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो पूरा देखें, सुने, दिमाग ठीक रखें, दिमाग दिल सब कुछ वीडियो में होना चाहिए, और उसके बाद अगर कोई डाउट रहता है तब कमेंट में पूछना है, बराबर, ठीक है। तो जो वीडियो नहीं देखता वो कमेंट ना करे। मैं हमेशा बोलता हूं कमेंट कीजिए कमेंट कीजिए, लेकिन आज बोलता हूं जो वीडियो पूरा देखता है ना वही कमेंट करे, बाकी लोग कमेंट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो आज मुझे बुरा लग रहा है, गुस्सा भी आ रहा है, क्यों आ रहा है बताता हूं। एडमिशन के फर्स्ट राउंड से, रजिस्ट्रेशन से मैं आपको गाइड करना हूं क्या क्या करना है, कैसे करना है, बराबर। फिर भी इतने मतलब ऐसे कमेंट आते हैं ना, देख के ऐसा लगता है यार ये बंद कर दूं सब कुछ, है ना। तो कैप राउंड 1 हो चुका है, बहुत बच्चों का एडमिशन हो चुका है कैप राउंड 1 में, बराबर, वो पढ़ाई में लगे हुए हैं। कैप राउंड 2 में जिन लोगों का कैप राउंड 1 में नहीं हुआ, बहुत सारे लोगों का कैप राउंड 2 में एडमिशन हो गया, उनका भी फाइनल हो गया, कॉलेज वगैरह सब, कॉलेज में भी एडमिशन ले लिया। अब बहुत सारे बच्चे बचे कैप राउंड 3 में भी। कैप राउंड 1 में उनको कुछ नहीं मिला, कैप राउंड 2 में कुछ नहीं मिला, कैप राउंड 3 में अभी फॉर्म भरने जा रहे हैं, फॉर्म का शुरू हो गया बराबर, ऑप्शन फॉर्म का।
अब उसमें से कई सारे बच्चे हैं, उन्होंने खुद गलतियां की हैं फॉर्म भरते वक्त, इसलिए उनको कॉलेज नहीं मिला, या फिर जो मिला वो अच्छा नहीं मिला, या फिर उनको पसंद नहीं आया, जो भी है, जो भी रीजन हो सकता है, बराबर। वो सारे रीजन मैं यहां पर बताऊंगा क्या गलतियां की हैं तूने, ठीक है। तो मुझे कमेंट आते हैं, देख पहली बात तो अब ये सिचुएशन है, तेरा लास्ट चांस है, CAP round 3 मतलब लास्ट राउंड होता है। अब तेरे नखरे तेरे को साइड में रखने पड़ेंगे। अब नखरे क्या है सर मेरे, ये तो बताओ। सबसे पहला नखरा होता है यही कॉलेज चाहिए। किसी ने तो बताया होता है ये कॉलेज बहुत अच्छा है, ये कॉलेज अच्छा नहीं है। अब देख, अब तेरे को ये नहीं सोचना है, तेरे को डिप्लोमा करना है ना। अगर तेरे को उतना मार्क्स होता ना तो पहले राउंड में ही लग जाता था वो कॉलेज, बराबर। तो अभी तक बच्चा है मतलब तेरा स्कोर और तेरी अपेक्षा और तेरी स्कोर वो मैच नहीं हो रहा है, बराबर। तेरे को है 70% और तू 90% वाला कॉलेज देख रहा है, वो चाहिए तुझे, मिलेगा नहीं मिलेगा, बराबर। 90% वाला कॉलेज 70 पे आएगा नहीं आएगा, बराबर। फिर भी तू CAP round 1 में भी वही डाला है, CAP round 2 में भी वही डाला है, बराबर। तूने दिमाग लगाया नहीं लगाया, इसलिए अभी तक तेरे को कॉलेज नहीं मिला है। सर हमारा तो स्कोर कम है, तो इसलिए तो मैं वीडियो बनाता हूं। मैं यही हर एक वीडियो में बोलता हूं, आपका स्कोर देखिए, कट ऑफ देखिए, फिर कॉलेज चूज कीजिए, लिस्ट बनाइए। किसी ने बोला गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक पुणे अच्छा है भाई, अरे लेकिन तेरा स्कोर भी अच्छा होना चाहिए ना। गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक पुणे में, जो भी गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक मुंबई हो, जो भी टॉप के कॉलेजेस है, 95% के ऊपर चाहिए वहां पर एडमिशन लेने के लिए, कंप्यूटर IT ऐसे ब्रांचेस के लिए। तो तेरे है 70%, तेरे है 80%, 90% को भी नहीं मिलेगा। 90%, 92%, 95% को भी नहीं मिला है, तो तू 80% वाले को कैसे मिलेगा भाई? समझ रहा है बात को? तो देख, सबसे पहले, और मैं हमेशा से बोलता हूं, तुम डिप्लोमा कर रहे हो, डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग, कुछ गिने चुने 7-8 ऑटोनॉमस कॉलेज छोड़ के सारे कॉलेजेस का सिलेबस, एग्जाम एक ही बोर्ड से होता है, उसका नाम है MSBTE board. तो बाकी सारे महाराष्ट्र में जितने भी कॉलेजेस है सबका सिलेबस सेम होने वाला है, सबके वही सब्जेक्ट होने वाले हैं, सबको उसी टाइम पे एग्जाम सेम पेपर आने वाला है। इसका मतलब क्या, तू गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक ठाणे से पास आउट हो जाए या फिर कोई प्राइवेट कॉलेज कहाँ पे जंगल में है वहां से पास आउट हो जहां कोई पढ़ने के लिए नहीं जाता, वो भी अगर MSBT के अंडर है तो वही क्वालिटी का डिप्लोमा इंजीनियर बनने वाला है। और क्या पता वो जो कॉलेज दूर है जिसमें कोई एडमिशन नहीं लेना चाहता, क्या पता ऐसा हो सकता है वहां पे अच्छा तेरे को एजुकेशन मिले, वहां पे अच्छा स्टाफ हो गवर्नमेंट कॉलेज से, हो सकता है कि नहीं?
तो सबसे पहले ये दिमाग से हटाइए अभी इस वक्त। हाँ, तेरा स्कोर अगर 99% है, 95% है तो तू बोल सकता है मुझे ये कॉलेज चाहिए, तब तो डिमांड कर सकता है, बराबर। लेकिन तेरा स्कोर कम है ना, तो तेरे को दिमाग लगाना पड़ेगा। अगर एडमिशन लेना है, नहीं लगाएगा ना तो ये भी यहां पर भी कोई कॉलेज नहीं मिलेगा, तेरा साल वेस्ट हो जाएगा, ना इधर का ना उधर का, ना घर का ना घाट का, बराबर। अब क्या करना है सर, ये भी बता रहा हूं मैं, ठीक है, उस पर भी आने वाला हूं। तो सबसे पहले ये दिमाग से निकालना है आपको, कोई कुछ भी बोले। अरे मैंने देखो कैप राउंड 1 में बहुत सारे लोगों को कॉलेज नहीं मिला था, स्कोर अच्छा था, बराबर, बहुत सारे लोगों को कॉलेज नहीं मिला। और जब उनके मुझे फोन आए, बहुत सारे बच्चों के मुझे मैसेज आते हैं, सर हमें गाइड कीजिए, हमें कॉलेज नहीं मिला। तो मैंने सिर्फ उनको स्कोर देखा, उनका कॉलेजेस का कट ऑफ देखा और उनको बोला ऐसे कॉलेजेस डालो आप, सारे के सारे एडमिशन हो चुके हैं। और कौन से कोर्सेज में? कंप्यूटर IT में उनके एडमिशन हो चुके हैं और अच्छे कॉलेजेस में। अब उनको समझ में आ रहा है, अरे ये भी अच्छा कॉलेज है, बराबर। तो ये आपको दिमाग से निकाल देना है। कोई कुछ भी बोले, हर एक का नजरिया अलग अलग होता है। कोई बोलेगा ये कॉलेज अच्छा है, तो कोई दूसरा बोल सकता है ये कॉलेज अच्छा नहीं है। और कॉलेज अच्छा बुरा कैसे डिसाइड करते हैं ये बताओ मुझे सबसे पहले। अच्छा बुरा क्या कॉलेज की बिल्डिंग बड़ी बड़ी बिल्डिंग है तो अच्छा कॉलेज होता है क्या? जरूरी नहीं है, बराबर। आपने कहीं 2-3 साल पहले किसी से सुना होगा यहाँ पे स्टाफ अच्छा है, पढ़ाते अच्छा है, तो क्या गारंटी है वही स्टाफ आज यहाँ पे होगा, वहीं पे होगा, वो स्टाफ वहीं पे होगा, क्या गारंटी? आपने देखा है जाके स्टाफ तो चेंज हुआ होगा, हो सकता है कि नहीं। और जो अच्छा पढ़ाता था स्टाफ वो वहां पे होगा नहीं, नहीं होगा तो। और मान लीजिए वो किसी और ब्रांच को पढ़ाता हो, आपकी ब्रांच को नहीं होगा तो ये सारी बातें कॉलेज में जाने के बाद ही पता चलती है, ये पहले सोचने का है ही नहीं आपको, बराबर। तो डिप्लोमा वाला MSBT के अंदर हर एक सेम क्वालिटी का बच्चा बाहर निकलेगा थर्ड ईयर के बाद। तो अभी आप अभी इस सिचुएशन में हो, CAP round 2 में, CAP round 3 में आपको कॉलेज नहीं देखना है, मुझे यही चाहिए वही चाहिए, बराबर। आप जितना भी ब्रॉड सोच सकते हो उतना सोचो, और बाद में ये गलती नहीं करना है, बराबर। लास्ट चांस है तेरे पास। तो देख यहां पर मैंने लिखा हुआ है यही कॉलेज चाहिए, बहुत सारे बोलते हैं नहीं बोलना है, समझ में आ रही बात? तो कॉलेजेस तू लिस्ट देख, तेरे को आसपास का चाहिए, एक से ज्यादा कॉलेजेस होते हैं, थोड़ा दूर। क्यों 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 सर, क्यों कॉम्प्रोमाइज क्यों करना पड़ा है? क्योंकि अगर तेरा स्कोर अच्छा होता तो कैप राउंड 1-2 में तेरे को मिला होता कोई ना कोई कॉलेज। और जिनको कॉलेज मिला है ऑलरेडी हो गए, उनको क्या करना है ये भी मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। यही कोर्स चाहिए। अब देख भाई, एक सिचुएशन तो जानता है, जिस कॉलेज में मैकेनिकल में एक भी एडमिशन नहीं होता है, सिविल में एक भी, उस कॉलेज का कंप्यूटर का IT का फुल हो गया। हर एक जगह पे यही सिचुएशन है भाई। तू कुछ नहीं कर सकता उसके लिए, तू कर क्या सकता है, बराबर? तू कर क्या सकता है? टॉप के कॉलेजेस का मतलब होता है बहुत ज्यादा लोग जिसमें एडमिशन लेना चाहते हैं उसको बोलते हैं टॉप का कॉलेज। टॉप का कॉलेज इसका मतलब ये नहीं होता कि उसमें एजुकेशन गारंटेड आपको अच्छा ही मिलेगा, ऐसा नहीं है। बहुत सारे लोअर लेवल के कॉलेज जो लोग समझते हैं उसमें भी एजुकेशन अच्छा हो सकता है, जरूरी नहीं है कि टॉप का कॉलेज बोला तो सब कुछ टॉप का ही होगा वहां पर, ऐसा नहीं होता है, ठीक है। और जो लोग कैप राउंड 1-2 में जिन्होंने मेरी बातें समझी सुनी, अच्छे से कॉलेजेस डाले, उनका एडमिशन जो उनको कोर्स चाहिए, जो कॉलेज चाहिए वो मिला उनको, बराबर। और वो लोग अभी पढ़ाई में लगे हुए हैं। हमारा ट्रिग्नोमेट्री तक पढ़ाई आ रहा है, ट्रिग्नोमेट्री हमारा 20-30% ट्रिग्नोमेट्री चैनल पे हो गया पढ़ा के, वो बच्चे पढ़ाई कर रहे हैं, कमेंट करते हैं आंसर नीचे, मैं जो भी बताता हूं उनको। तो अगर आपने भी दिमाग लगाया होता, अब तक आपका दिमाग फ्री हो गया होगा, तो एडमिशन हो जाने के बाद टेंशन खत्म हो जाता है। अब चलो पढ़ाई पे ध्यान देते हैं। तो जिन्होंने मेरी बातें सुनी, जिन्होंने खुद से समझा, बराबर, वो लोग सबका एडमिशन हो गया है, बराबर। अरे भाई इसी कॉलेज में नहीं मिलता है तो सोच ले दूसरा कोई देख लेना, अगर कट ऑफ इसका ज्यादा है तो। अब कोर्स में भी कॉम्प्रोमाइज करना पड़ सकता है। यही कोर्स चाहिए। बहुत सारे बच्चे, 90% बच्चे बोलते हैं कि मुझे कंप्यूटर चाहिए, IT चाहिए, लेकिन तेरा स्कोर है 60-70%। अगर जो तेरे को कॉलेज, अभी कोई ऐसा कॉलेज है ही नहीं जहां पे बहुत कम स्कोर हो, अगर नहीं मिलता है और तेरे को डिप्लोमा करना है तो एक काम कर सकता है, फर्स्ट ईयर में कोई और कोर्स लेके सेकंड ईयर में चेंज कर सकता है। ये बहुत सारे कमेंट आते हैं मुझे, सर ऐसा कर सकते हैं क्या सेकंड ईयर में? बहुत सारे बच्चे तो ये बोलते हैं फर्स्ट सेमेस्टर के बाद सर चेंज कर सकते हैं क्या? फर्स्ट सेमेस्टर के बाद नहीं चेंज कर सकता, फर्स्ट ईयर के बाद पॉसिबल है, लेकिन टर्म्स एंड कंडीशंस बहुत सारे। तू जैसे सोच रहा है बहुत सारे सोच रहे होंगे।
तो सारे के सारे मैकेनिकल के कंप्यूटर में स्विच कर सकते हैं क्या सेकंड ईयर में? तो मैकेनिकल में कौन रहेगा और कंप्यूटर में उतनी सीट्स होती है क्या? नहीं। तो ये मत सोच कि सेकंड ईयर में मुझे कंप्यूटर मिलेगा, नहीं। हाँ, तो ये मिल भी सकता है, पॉसिबिलिटी कम है लेकिन हो भी सकता है, डिपेंड्स ऑन which college, बहुत सारी चीजें होती है, उस पर मैं आंसर नहीं दे सकता। आप जिस कॉलेज में जाते हो वहां की कंडीशन पे डिपेंड है। लेकिन तू एक काम कर सकता है, डिग्री में जाके देख, तेरे को अगर एक अच्छे लेवल पे जाना है, अच्छे लेवल जॉब हो, तेरा बिजनेस हो, तेरे इतना तो पता होगा तेरे को डिग्री करनी पड़ेगी डिप्लोमा के बाद, तो डिग्री में तो कोर्स स्विच कर सकता है। थर्ड ईयर डिप्लोमा में तो अच्छा मार्क लेके आ, तेरे को डिग्री में जो चाहिए वो कोर्स मिलेगा। और मैंने उसके ऊपर अलग वीडियो बनाया है, हर एक कोर्स का बंदा कैसे सॉफ्टवेयर की तरफ जा सकता है, सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की तरफ जा सकता है। वीडियो अच्छे से देखो यार, सारा का सारा डाउट आपका क्लियर होगा। जो आपके मन में डाउट आने वाला है उसके ऊपर उसके पहले वीडियो आ जाता है अपने चैनल पे, ठीक है। तो पहले देखो वीडियोस। अभी बहुत सारे बच्चे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी और कंप्यूटर इंजीनियरिंग का सर डिफरेंस बताओ, अरे भाई पहले सर्च करो, उसके ऊपर वीडियो अवेलेबल है चैनल पे, क्या फर्क है मैंने बताया हुआ है, बहुत बहुत दिन पहले बताया हुआ है, ठीक है। अभी देखो ये बहुत बहुत ज्यादा गंदा सवाल है, ये 3 नंबर वाला, कैप 1 का चाहिए। कैप 1 का चाहिए मतलब सर हमने क्या किया था, कैप राउंड 1 में हमको कॉलेज मिला था सर, लेकिन हमने क्या किया फिर भी कैप राउंड 2 के लिए बेटरमेंट किया था और कैप राउंड 2 में भी मिला, लेकिन मुझे कैप राउंड 2 में जो मिला वो नहीं चाहिए सर, कैप राउंड 1 का चाहिए था। कैप राउंड 1 का चाहिए था तो कैप राउंड 2 के लिए क्यों अप्लाई किया? सबसे पहली बात इसका जवाब दे मुझे। अब सबसे पहली दूसरी बात, बेटर का मतलब क्या होता है? बेटरमेंट, बेटर, बेटर मतलब अच्छा, अच्छा मतलब क्या? जो तेरे को मिला है उससे अच्छे कॉलेजेस तू डालने वाला है। अगर तेरे को उससे अच्छे कॉलेजेस तूने डाले, उसमें से अच्छा एक मिला, तो तूने पहला क्यों चाहिए तेरे को? ये कैसा सवाल है? तो तेरे को बेटरमेंट का मतलब ही नहीं समझा फिर। और इसके बेटरमेंट क्या होता है इसके ऊपर वीडियो बनाया मैंने, वो तूने नहीं देखा, बराबर। तो गलती किसकी है? तेरी गलती है। बेटरमेंट मतलब तुम बेटरमेंट, बेटर कॉलेज, अभी फिर से बोल रहा हूं, कैप राउंड 2 में अगर किसी को मिला है ना, तो अगर चाहते हो वो अच्छा खासा मिला है आपको तो ले लो, बराबर। और फिर भी बेटरमेंट कर रहे हो तो सोचो उससे अच्छा डालो। फिर से बोल रहा हूं, अगर आप कोई बेटरमेंट कर रहा है ना, तो जो मिला है उससे बेटर, क्योंकि वो मिलेगा तो ये नहीं मिलेगा, जो मिला है वो कैंसिल हो जाएगा, तो बेटर वाला वो लेना पड़ेगा, तो बेटर ही डालो, रिमेंबर this. हाँ, अगर नहीं मिलता है तो वो ले ले सकते हो, जो मिला है वो ले सकते हो, अगर आगे नहीं मिलता है तो रिमेंबर this.
मतलब ये मजाक नहीं है यार, खेलना नहीं है, चलो डाल के देखते हैं क्या होता है, नहीं ऐसा नहीं करना है, रिमेंबर। तो ये बहुत गंदा सवाल था Seat Matrix. और बहुत सारे बच्चे ऑप्शन फॉर्म भर देते हैं, Seat Matrix का पीडीएफ, वो लोग क्या बेवकूफ है? ऑप्शन फॉर्म के पहले आपको Seat Matrix देते हैं, वो सीट मैट्रिक्स कुछ तो उसका मतलब होगा, कुछ तो इंपॉर्टेंस होगा, तो Seat Matrix देखने के लिए ही दिया है आपको। वो पीडीएफ ओपन करो, देखो कितने सीट्स अवेलेबल है। Seat Matrix बिना देखे फॉर्म नहीं भरना है, बराबर। उसके बाद कट ऑफ भी नहीं देखते हैं, CAP Round 1 का कट ऑफ देख के आपको CAP Round 2 के लिए भरना है। अभी CAP Round 2 का ही कट ऑफ अवेलेबल है, तो अब CAP Round 3 का भरते समय CAP Round 2 का जो कट ऑफ है वो तो देखो कम से कम। तो अब बताता हूं आपको करना क्या है एक्चुअली। सुधर जाओ, यहां पर लिखा हुआ है, अब तो सुधर जाओ। सुधर जाओ मतलब क्या करो, सबसे पहला पॉइंट Seat Matrix उठाओ। इससे पहला जो वीडियो है, मैंने वीडियो कल एक दिया था, उसमें बताया है Seat Matrix कैसे देखना है, वो जाके देखो वीडियो। Seat Matrix ले लो, पीडीएफ ओपन करो। आपको पता होगा हर एक कोर्स को हर एक कॉलेज के हिसाब से एक चॉइस कोड होता है। तो सबसे पहले क्या करो, आपको मैं स्टेप वाइज जाता हूं। ऑप्शन फॉर्म में जाओ, ऑप्शन फॉर्म में जाओ, वहां पे क्या मिलेगा आपको सर, चॉइस कोड मिलेगा, बराबर। आप वहां पे फिल्टर लगाते हो कॉलेजेस के हिसाब से, डिस्ट्रिक्ट के हिसाब से। मान लीजिए आपको कोई कॉलेज है, वो आपके सारा लिस्ट आ जाता है, पर आपके फिल्टर के हिसाब से वो लिस्ट में लेफ्ट साइड में आपको चॉइस कोड दिखाता है। वो चॉइस कोड कॉपी करो, उसको क्या करो, चॉइस कोड कॉपी करो, उसको पेस्ट करो कहां पर, कहां पर, Seat Matrix के पीडीएफ में। Seat Matrix के पीडीएफ में उसको सर्च करो। सर्च कैसे करना वो भी बताया। तो वो वहां पे सीट्स है या नहीं वो देखो पहले। कहीं पर अभी सीट्स अवेलेबल नहीं है तो वहां पे अगर सीट्स ही नहीं है तो कॉलेज डालने का मतलब ही नहीं है। तो सीट्स पहले तो अवेलेबल है क्या, वो अगर अवेलेबल है, मान के चलते हैं अवेलेबल है, तो क्या करो, वही कोड कट ऑफ, कौन सा cut off sir, CAP round 2 का, CAP Round 2 का कट ऑफ का जो पीडीएफ है वहां पे वही चॉइस कोड पेस्ट करो। तो वहां पे आपको उस चीज के लिए, उस पर्टिकुलर कोर्स के लिए कट ऑफ कितना है आपके लिए। और बहुत सारे अभी कैटेगरी वैटेगरी छोड़ दो, अभी कैटेगरी वाइज कट ऑफ नहीं देखा, अब आपको ओपन का कट ऑफ देखना पड़ेगा, क्योंकि कैटेगरी वाइज मैक्सिमम सीट्स अभी बहुत हो गए, खत्म हो गए कैटेगरी का। तो आपको ओपन के हिसाब से देखना है, सिर्फ ओपन का देखो, क्योंकि अगर ओपन के सीट्स खाली है तो आपको ओपन के मार्क्स को टक्कर देना पड़ेगा, क्योंकि कैटेगरी की सीट खत्म हो गया, आप कोई भी कैटेगरी से हो, बराबर। तो ओपन का कट ऑफ देखो, बराबर। क्या करो, चॉइस कोड Seat Matrix में डाल के वहां पे सीट अवेलेबल है क्या नहीं, अगर है तो ही मतलब है, नहीं है तो वो छोड़ दो, है तो क्या करो फिर वही चॉइस कोड कट ऑफ के मैट्रिक्स में पीडीएफ में जाके चॉइस सर्च करो, तो वहां पे कट ऑफ पता चलेगा। अब देखो आपके मार्क्स, आपको कितने मार्क्स हैं 10वीं के मार्क्स और वो कट ऑफ आसपास है, आसपास मतलब 2 3 4 5, 2 3 यार 3% के आसपास अगर फर्क है, 4-5%, अभी डिपेंड्स ऑन कोर्स भी हो सकता है। मैकेनिकल हो तो थोड़ा बहुत ज़्यादा फर्क होगा तो भी चलेगा, कंप्यूटर IT के लिए बहुत कम नहीं होगा। और वैसे तो कंप्यूटर IT के सीट अगर कहीं पे खाली दिखते हैं तो आप नसीब वाले हो, बराबर। तो मार्क्स देखो उससे मिलते जुलते हैं तभी वो कॉलेज डालना, और प्रायोरिटी से डालना, सबसे पहला मुझे ये चलेगा दूसरा चलेगा, क्योंकि वो ऊपर से सर्च करेगा, ये नहीं मिला तो ये ढूंढेगा, ये नहीं मिला तो ये देखेगा, ये नहीं मिला, सिस्टम ही वैसा डिजाइन है और ये ऑटोमेटिक होता है, कोई इंसान वहां पर नहीं बैठा है आपको मैन्युअली ये कॉलेज देना वो कॉलेज नहीं, ऑटोमेटिक है सब कुछ, बराबर। तो इसी तरीके से करना है। I hope आपको समझ में आ गया है। फिर से गलती नहीं करना और बेवकूफ की तरह कमेंट नहीं करना, बराबर। ज्यादा से ज्यादा वीडियो शेयर करना, इसको लाइक करना, अगर लाइक करते हो तो ज्यादा बच्चों तक वीडियो पहुंचता है, अपने आप यूट्यूब इसको पहुंचाएगा, समझ लो बातों को, बराबर। चैनल को subscribe करना, मैथमेटिक्स के वीडियो फॉलो करना, फ्रीली अवेलेबल किया है सब कुछ, बराबर। उसके हिसाब से जो भी बोला है हर एक वीडियो में पढ़ाई शुरू कर दो, और जिनको कॉलेज नहीं मिला है ठीक से डालोगे तो मिल जाएगा, बराबर। एक बार ऑप्शन फॉर्म भर दो, अच्छे से दिमाग लगा के थोड़ा टाइम ले लो, एक ही दिन में सब कुछ करने की जरूरत नहीं है। आज भरो फिर कल थोड़ा समय ले लो, थोड़ा चेंजेस करो, बराबर, और बाद में कंफर्म करो, ठीक है। तो यार I hope मैंने सारी चीज़ें क्लियर की हैं। फिर भी कोई डाउट हो ना, और डाउट अच्छा वाला होना चाहिए, क्योंकि यार ऐसे डाउट मत पूछो कि मुझे एक तो हंसी आए नहीं तो गुस्सा आए, बराबर। एक्चुअली नॉर्मली मुझे ज़्यादा गुस्सा नहीं आता, लेकिन इस बार ऐसे कमेंट देखने को मिले कि मुझे मतलब मैं यहाँ पर वीडियो बनाना ही पड़ा, मैं मजबूर हो गया। तो ठीक है, एनीवेज मैं सबको ऑल the best wish करता हूँ। जिनको मिला है उनके लिए तो बहुत अच्छी बात है, पढ़ाई शुरू करो, पर जिनको नहीं मिला है मिल जाएगा, थोड़ा दिमाग लगा के शुरू करो, ठीक है। और जिनको एक भी कॉलेज नहीं भी मिलता है ना, तो don't worry यार, it's not the end of the world, बराबर। जो भी होता है अच्छे के लिए होता है, सो don't worry. तो मिलते हैं अगले ज़बरदस्त वीडियो में।